केंद्रिय माध्यमेक शिक्षा बोड यानी CBSC की दस्वी और बारवी कक्षा की बची हुई परिक्षाएं जुलाई में होंगी शिक्षा मंतरी रमेश पोक्रियाल निशंक ने इस बात की जानकारे दू उन्होंने कहा कि CBSC की बची हुई दस्वी और बारवी कक्षा की परिक्षाएं एक जुलाई से लेकर पंदरा जुलाई के बीच होंगी गौरतलब है कि CBSC की बची हुई परिक्षाओं को लेकर विध्यारतियों को लंबे समय से इंतजार था रमेश पोक्रियाल लिशंक ने कहा कि वो दस्वी और बारवी कक्षा की बची हुई परिक्षाओं में भाग लेने वाले सभी विध्यारतियों को शुबकामनाय देते हैं गौरतलब है कि इस वक्त देश में कोरोना वाइरस से रोक थाम के लिए तीसरे चरण का लोगडाउन चल रहा है जो कि 17 मई तक है लोगडाउन की वज़ा से पुरदेश में CBSC बोड की दस्वी और बारवी कक्षा की बची हुई परिक्षाओं को स्थागित कर दिया गया लेकिन अब इन परिक्षाओं की तारीक जारी कर दी गई रमेश पोक्रियाल निशंग ने कहा कि दस्वी और बारवी कक्षा के विध्यारती इन परिक्षाओं की अच्छे से तैयारी करें उन्होंने कहा कि वैकल्पिक पेपरों के नंबर आंतरिक मूल्यांकन के जरिये दिये जाएंगा सिर्फ मूल विश्यों के ही पेपरों का आयोजन होगा रमेश पोक्रियाल निशंग ने विध्यारतियों से लॉकडाउन का फायदा उठाने और इन परिक्षाओं को लेकर अच्छे से तैयारी करने का निवेदन भी किया है निशंग ने बताये कि बारवी कक्षा के बारा विश्यों के पेपरों का आयोजन किया जाएगा पिरे विध्यारतियों आशा है कि आप अपनी तैयारियों को अच्छी तरीके से कर रहे होंगे ऐसे बहुत दिनों से आपके मन में था कि जो छूटे हुए पेपर हें CBSC बोड के वो कब हो गए और जैसे हमने पहले भी कहा था कि आपको अची सी तैयारी करिये अब जो CBSC बोड के जो बच्चे वह पेपर हैं चाए वो हाइ स्कूल के हैं चाए इंटर के हैं वो बचेवे जिते भी प्रश्न पत्र हैं वो एक तारिक से और पंधा जुलाई तक एक जुलाई से पंधा जुलाई तक ये पेपर आपकी होंगे और आपको अच्छा ये आउसर मिलेगा जब आप उसकी अच्छी सी और तैयारी कर सकते हैं वेशे तो संपूर्ण भारत में जो इंटर के हैं वो मात्र बारा मुख्य बिशे हैं और जो मुख्य बारा बिशे हैं उनी पर इंटर का लेना है जिसमें दिल्ली के जो हाई स्कूल पूर्वी जिल्ले के जो छूट गए थे हाई स्कूल के जो छे पेपर छूटे थे और जो बार्वियंग की गुल मिला करके पुर्वी जिल्ली के जो प्रस्तितिवस नहीं हो पाए थे उनके लगभग 23 पेपर थे तो वो भी ये सारे प्रश्ण पत्र विशयों के बोल विशयों के ये एक जुलाई से पंदर जुलाई के बीच होना निशित है मेरी शुब कामना है कि आप सब लोग बहुत अच्छे तरीके से पढ़ें